तेजस्वी आदब को लेकर के बड़ा बयान दिया है तेजप्रताप यादब की आज पैदल पद यात्रा पर तेजस्वी आदब ने बयान देते वे कहा है कि इस तरह काले करम होते रहने चाहिए उनको इसके लिए बधाई है आपको बता दें कि तेजप्रताप यादब ने इसके पहले बीते रात तेजस्वी आदब को अपने पद्यातरा में शामिल होने का नियोता मीडिया के माधम से दिया था लेकिन तेजस्वी आदब शामिल रवाना हो रहे थे तो उनसे जब इस सवाल पूछा गया कि तेजप्रताप यादब ने आपको निमंतरन भेजा था वो चाहते थे कि आप इस पूरे काले करम में शामिल होने के लिए पहुंचे लेकिन आप नहीं गए तुस पर उनने कहा कि वो क्यों नहीं पहुंचे इस कि इस तरह काले करम होने चाहिए उनको बढ़ाएं क्या कुछ कह रहे हैं पहले ये सुनवाते हैं आपको बता दें कि तेजप्रताप यादब ने जेपी के जनती के मौके पर आज पैदल मार्च काले करम काया जो नहीं किया जिसके तहत वो पतना के जो चरखा समीती है वहाँ पहुंचे वहाँ पर मालयारपन के तमाम खबरों के बीच में तेजप्रताप यादब ने तेजप्रताप यादब के बीच लगतार जिस तरीके से दोनों भाईयों के बीच में तकरार बढ़ी हुई है उसको लेकर के तेजस्वी आदब को नेउता दिया था, कहा था कि वो इंतजार करेंगे, अगर वो सामिल होते हैं तो अच्छा लगेगा, लेकिन तेजस्वी आदब शामिल नहीं हुए, आपको बता दें कि तेजस्वी आदब और तेजपरतापय आदब के बीच में जगदा में तो अगर आपने कंडियाद को आपस नहीं लिया तो करफ़नें तो जाएगा, तो अविश्मन नुस्ट को लेकर चर्चाय हो रही है, बिजडी संगट जो है, वो गहरा सकता है, ऐसे मिरा सक्था करिये कि इस देखवार है, और वो कह रहे है, बिपक्ष भरम फेलागा, आप देखे होंगे तकि दो लाग करोर उपया जो सीएजी के रिपोर्ट में जो हाया है घर के डुकार तो जंता लोगों ने बथणंदार कर दिया अधियन के मामें पर उसका कार पूले तौर पे खामोस रुचकी है अच्छी बात होते रहे ना खल लखेंपूर में जो घटना हुई है जजशी जी